वश्कार दोस्तों आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दो रंग का एक बहुती कुपसूरत और आसान डेजाइन लाए हूँ आप चाहे तो इसे बॉर्डर की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं चाहे तो पूरे स्वेटर में आप इसे बना सकते हैं बनाना बहुती आसान है पिगनर्स भी इसे आसाने से बना सकते हैं इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टिपल फंदे चाहिए और तीन फंदा एक्स्ट्रा ऐसे चार-चार फंदे हम गिनें तो लास्ट में तीन फंदा बचना चाहिए तो डिजाइन अच्छी तरह सेट हो जाएगा तो डिजाइन की पहली लाइन में फंदे डालने के बाद हम सभी फंदों को हम सीधा बुलेंगे ये हमारे डिजाइन का लाइन नहीं है बलकि ये बेस लाइन है तो पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुलेंगे रॉंग साइड में है और यहां पे हम अपना सेकेंडरी कलर अटाच कर लेंगे तो हमने अपना दूसरा कलर अटाच कर लिया अब दूसरे कलर के उन से हम तीन फंदा उल्टा बुनेंगे एक, दो, तीन और चौथे फंदे को हम स्लिप कर लेंगे नेक्स्ट तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे और चौथे फंदे को स्लिप कर लेंगे तो इन ही चार फंदो को हमें पूरी लाइन में दूराना है तीन फंदो को उल्टा बुनना है और चौथे फंदे को स्लिप करना है तीन फंदा उल्टा और चौता फंदा स्लिप कर लेना है इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगा लास्ट में तीन फंदा बचेगा जिने हम उल्टा बुरनेंगे अब हम सामने की तरफ हैं और ये हमारा दूसरा लाइन है तो दूसरी लाइन में ये जो हमारे तीन फंदे दिख रहा हैं सेकेंडरी कलर वाले उन्हें हम उल्टा बुन लेंगे और स्लिप की हुए फंदे को उन दूसरी तरफ करेंगे स्लिप के हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदों को उल्टा बुनेगे उन दूसरी ओर देखिए ये प्रैमरी करार का फंदा है तो इसे हम स्लिप कर लेंगे उन अपनी और करेंगे और सिकेंडरी करार वाले तीन फंदे हैं उन्हें हम उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और स्लिप किये वे फंदे को स्लिप कर लेंगे उन अपनी और बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और slip किया फंदे को slip करेंगे उन अपनी और बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट करेंगे तो हमने दो लाइन कम्प्लीट कर लिया अब हम रॉंग साइड में हैं तो अब हम फिर अपने प्राइमरी कलर के उन से बुनेंगे एक फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे और दूसरे फंदे को हम slip करेंगे देखिए तीन फंदे हमारे सेकेंडरी कलर के थे तो पहले फंदे को हमने उल्टा बुना दूसरे फंदे को slip कर लिया अब फिर तीन फंदे हम उल्टा बुनेंगे तो तीन फंदों में एक फंदा हमने उल्टा बुन दिया अब ये बीच का फंदा जो है दूसरा फंदा इसे हम स्लिप करेंगे और अगले तीन फंदे देखे ये फंदा हमने स्लिप किया था तो ये फंदा और इसके दोनों साइड वाले फंदे इन तीनों को हम उल्टा बुलेंगे और एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे फिर तीन फंदा उल्टा फिर एक फंदा स्लिप करेंगे फिर तीन फंदा उल्टा इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे तीन फंदा उल्टा बुनने के बाद एक फंदा स्लिप करेंगे और लास्ट में एक फंदा बचेगा उसे हम उल्टा बुनने अब हम सामने की तरफ हैं और ये हमारे डिजाइन का चौथा लाइन है तो बुने हुए फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे उन दूसरी ओर करेंगे और स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करेंगे उन अपनी ओर बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे उन दूसरी ओर स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करेंगे तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी और स्लिप कियों फंदे को स्लिप करेंगे, उन अपनी और करेंगे और बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे, इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट हो लेंगे अब हम फिर रॉंग साइड में हैं और इन ही चारो लाइनों को हम उपर उपर दूहराते जाएंगे तो देखिए फ्रेंट्स इन ही चारो लाइनों को दूहराने से ये खुबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा सामने से देखें यह ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा चार लाइन का repeated डिजाइन है एक रंके उनसे दो लाइन बनाने के बाद अगला दो लाइन हम दूसरे रंके उनसे बना रहा है तो friends डिजाइन बहुत ही आसान है और बहुत खुबसुरद इसे आप चाहे बॉर्डर की जगह इस्तेमाल की जए या पूरे स्वेटर में डालिए इसे आप बच्चो के स्वेटर में डालिए लेडिस काडिगन में, जैकेट में, कोटी में डालिए बच्चो के शॉक्स में, शूज में, कैप में, हैट में डालिए यह बहुत ही अच्छ झाल करें. तेंक्स वर वाचिए।